के गाइज वेलकम बेक टो कुश्वाह केडमी चानल सो टोड़े आइम बैक विद डेली यूज वर्ड पावर वर्ड्स जो कि हम रोजमरा की लाइफ में यूज कर सकते हैं जैसे कि नथिंग एल्स नथिंग एल्स का मतलब होता है और कुछ नहीं जैसे कि अगर हमें कोई नथिंग एल्स और कुछ नहीं मतलब हमें और कुछ नहीं चाहिए नेक्स्ट वर्ड है नथिंग स्पेशल नथिंग स्पेशल का मतलब होता है कोई खास बात नहीं जैसे कि हम से कोई पूछता है कि आपका मूड आफ है या आप सैड हो तो हम उसको यह कह सकते हैं हिंदी मे बोलने के बज़ाए कि नहीं कोई ऐसी बात नहीं है हम यह कह सकते हैं कि no nothing special next word है okay, okay का हम सब को पता है कि okay का मतलब होता है अच्छा, या फिर अगर हमने किसी की बात हमें किसी की बात समझ आ गई है तो भी हम उसको कह सकते हैं कि okay next word है हमारा of course of course का मतलब होता है बेशक of course word ये भी हम daily life में इसका use करते हैं जैसे कि अगर हम से कोई पुछता है कि आपने ये काम कर लिया या आप ये काम कर सकते हो तो हम ये कह सकते हैं कि yes of course हम कर सकते हैं next word है pack up pack up का मतलब होता है बंद करो जैसे कि हम कोई भी काम कर रहे हैं अब हमें वो काम करने की नीड नहीं है या वो काम अब हो चुका है तो हम उसको English में बोल सकते हैं कि let's pack up next word है rest assured rest assured का मतलब होता है कि धरोसा रखें जैसे कि अगर हमें किसी को ये कहना है कि आप trust me हम ये काम आपका कर देंगे तो हम trust me की बचाए उसको rest assured भी बोल सकते हैं next word है see you again see you again का मतलब होता है फिर मिलेंगे जैसे कि हमारे गर कोई भी guests आते हैं तो हम उन्हें कहते हैं कि okay हम फिर मिलेंगे हिंदी में बोलते हैं तो हम इसको English में बोल सकते हैं that see you again फिर मिलेंगे next word है हमारा sit down sit down का मतलब होता है बैट जाओ जैसे कि teacher school में students को बोलते हैं जब वो उन्हें English करते हैं कोई भी good afternoon, good evening तो teachers बोलते हैं कि sit down मतलब आप बैट जाओ next word है good bye good bye का मतलब होता है अच्छा चलते हैं जब भी हम किसी से विदा लेते हैं या किसी के घर से जाते हैं तो हम जिसके घर से जाते हैं उसको हम बोलते हैं कि good bye अच्छा चलते हैं next word है it's too much जैसे कि किसी ने हमें ज़ादा तंग कर दिया या परचान कर दिया या बहुत चिड़ा दिया तो हम उसको यह कह सकते हैं कि now it's too much बहुत हुआ हम अक्सर हिंदी में बोलते हैं कि बस अब बहुत हुआ या फिर कोई हम पे अत्याचार कर रहा है हम उसको सह रहे हैं तो उसको भी हम बोलते हैं जैसे की बस अब बहुत हुआ अब हम नहीं सहेंगे तो इसको हम इंगलिश में बोल सकते हैं की Now it's too much, yeah it's too much तो ये थे हमारे डेली उसके 10 सिंटेंसे जो की हम डेली रोज मरा की लाइफ में यूज कर सकते हैं आगे भी मैं आपके लिए इसी तरह की वीडियोज लेके आँगी तब तक के लिए वाच माई चानल कुश्वाहा एकेडमी और लाइक, शेर और सबस्क्राइब